और मैं हरान हो यह आपकी जातिवादी मान सिकता उंच नीच का भाव देखने वाली मान सिकता यह पशू में भी उंच और नीच का भाव देखने लग गई गधा आपको इतना बुरा लगने लग गया बहुत स्वाभाविक है आपकी सरकार तो इतनी एफिशेंट है इतनी एफिशेंट है कि किसी की भैंस खो जाएं तो पूरी सरकार खोजने के लिए लग जाती है यही तो आपकी सरकार की पहचान है लेकिन अखिलेज जी आपको पता नहीं है गधा भी हमें प्रेरणा देता है गधा भी हमें प्रेरणा देता है अगर दिल दिमाग चाप हो तो प्रेरणा ले भी सकते गधा अपने मालिक पर वफादार होता है गधा अपना मालिक जीतना काम ले उतना करता है और कम से कम खर्चे वाला होता है कम से कम खर्चे वाला होता है भायवनों कि गधा कितना ही बिमार हो कितना कितना ही खाली पेट हो कितना ही ठका हुआ हो लेकिन मालिक अगर उस पर से काम लेता है तो सहन करता हुआ भी अपने मालिक का दिया काम पूरा करके रहता है अखिलेश जी यह सबासो करोर देशवासी मेरे मालिक है वो मुझसे जितना काम लेते हैं मैं करता हूँ बिना छुट्टी लिए करता हूँ ठक जाओ तो भी करता हूँ कभी भूका रहा तो भी करता हूँ क्योंकि गदे से प्रिणा लेता हूँ और बड़े गर्वत से लेता हूँ ताकि इन सवासो करोर मेरे देश सवासों के लिए गदे से भी जादा मजदूरी करके उनके लिए काम आओ इस गवरों के साथ काम करता हूँ